कोरोना संकट के बीच अमेरिका के केंद्रीय बैंक फेडरल रिजर्व ने अपने देश की इकोनॉमी को लेकर अनुमान जारी किए हैं। इन अनुमानों में यूएस की इकोनॉमी को लेकर चिंता जाहिर की गई है, तो वहीं बेरोजगारी और जीडीपी के आंकड़ों के सुधार में लंबा समय लगने की भी बात कही गई है। यूएस फेड के इस अनुमान के बाद अमेरिकी शेयर बाजार में घबराहट का माहौल है। वहीं इसका असर भारतीय शेयर बाजार पर भी दिख रहा है। ऐसे में सप्ताह के आखिरी कारोबारी दिन की शुरुआत में भारतीय शेयर बाजार में बड़ी गिरावट दर्ज की गई है। सेंसेक्स 900 अंक लुढ़क कर 33,000 के नीचे पहुँच गया, तो वहीं निफ्टी 250 अंक से ज्यादा टूटकर 9,600 के स्तर पर था। इस दौरान बीएस इंडेक्स के सभी 30 शेयर लाल निशान पर थे।